हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू ग्लोबल ऑनलाइन, दिस इस अंकीता सोट, सो पेपर वन में आज हम टाइपस ओफ कम्यूनिकेशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेशन आपके लेकर आए हैं, इन क्वेशन के साथ स्टुडेंट्स आप लोगों के कॉंसेप्स तो क्लियर ह रहेगा कि टाइपस ओफ कम्यूनिकेशन कितने टाइप के होते हैं और साथ इसमें से कैसे क्वेशन्स पेपर में पूछे जाते हैं फुल सलेबस MCQs और PYQs भी दिये जाएंगे जिसमें कि आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगी जिससे एजली करेक्ट आंसर को पेपर में आइडेंटिफाई किया जा सकता है फाइनल प्रिपरेशन के लिए अपडेटिड मॉक टेस्ट है और 5000 प्लस MCQ question bank है जो कि explanation के साथ आपको मिलेगा और यकीन रखिए कि इसमें से as it is सवाल पेपर में आपको देखने को मिल सकते हैं limited period के लिए ये discount आपको दिया जा रहा है इसके लिए आपको given numbers पर whatsapp के through call या message करके पूरी जानकारी लेनी है साथी students free videos और mock test के लिए global online आपको डाउनलोड कीजिए store section पर search bar में आपको लिखना है course का नाम content पर जाते ही आप देखोगे कि unit wise folders हैं जिससे कि आप कभी भी किसे भी unit से अपने revision को start कर सकते हो आपके state के अलावा other states के PYQs भी हम आपको देते हैं practice के लिए ताकि आपको upcoming examination के लिए एक idea मिल जाए कि कि किस level के सवाल पूछे जा रही है तो यह एक ऐसा course है जो definitely students आपको exam qualify करने में help करेगा तो चली शुरू करते हैं हमारा आज का पहला question है match the following से related ठीक है जिसमें की पहला दिया गया है modes of communication and यहाँ पे दिया गया है types of communication तो पहला option है one to one, one to many, many to many and one to none ठीक है सो यह mode है communication के one to one की बात करें कि एक person सिरफ एक person से ही communicate कर रहा है ठीक है इसको बोला जाता है one to one one to many होता है कि एक इसमें sender है ठीक है and इसमें many receivers हैं ठीक है यह होता है one to many यानि कि एक sender ने multiple receivers को कोई message दिया जैसे अभी मैं एक sender हूँ आप लोग multiple receivers हो ठीक है तो यह है one to many relationship यह one to many mode of communication जैसे हम private unions की बात करते हैं तो एक teacher एक student को अगर पढ़ाते हैं ठीक है यह होता है one to one next आता है many to many so many to many में क्या होता है multiple यहाँ पे sender होंगे and multiple यहाँ पे receiver होंगे ठीक है तो यह है senders and यह है receivers ठीक है last है one to none यानि कि एक person सिरफ अपने आपको ही message दे रहा है अपने आप से ही बात कर रहा है ठीक है तो यह चीज क्या होती है यह हमने detail में previous two lectures में बहुत अच्छे से देखा है one to none यानि कि वो person किसी दूसरे person से बात नहीं कर रहा वो अपने आप से ही बात कर रहा होगा तो इस चीज को क्या बोला जाता है तो अगर आप लोग ने previous video देखी है तो within a second आप लोग इसका answer दे सकते हो तो types of communication में बोला गया है network communication that is transactional, intrapersonal, interpersonal and mass communication specially print तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो सबसे पहला जो आता है सबसे पहले one to none इसमें क्या होता है कि person अपने आप से बात करता है यानि कि intrapersonal communication तो उसके बाद हमारे पास आता है one to one तो यानि कि एक person सिरफ एक ही person से बात करता है यानि कि यह होता है interpersonal communication तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इस तरह की options जो हैं वो सिरफ option number three में match हो रहे हैं तो उस according option number two का right answer है one to many यानि कि mass communication इसके एक example हमने देखा था bees जो मदुमक्खी होती है उसके थू मैंने आप लोगों को बताया था ठीक है and many to many का मतलब होता है network जैसे कि social media है कितने सारे लोग कितने बाकी के लोगों के साथ simultaneously जो है बात कर सकते हैं ठीक है so right answer है option number three next question is efficiency of written communication depends on so जो भी written communication होता है यानि कि हम लिखित तोर पर अगर किसी से बातशीत करते हैं तो उसकी efficiency को किस basis पे हम measure कर सकते हैं तो पहला option होता है इसमें lengthy presentation दूसरा होता है complex sentence structure editing after writing ठीक है so मैं discuss करती हूँ जिसे lengthy presentation यानि कि अगर मैं एक ही चीज़ को बहुत सादा detail में लिख दूँ ठीक है तो क्या वो एक efficiency होगी written communication की या फिर अगर मैं complex words उसमें use करूँ मालीजे ये question है तो यहाँ पर अगर मैं strong की जगा कोई बहुत ही heavy term use करती हूँ ठीक है कोई complex sentences use करती हूँ तो क्या efficiency माने जाएगी वो ठीक है next आता है editing after writing यानि कि एक बार मैंने कुछ लिख दिया उसको काट करके मैं फिर से यहाँ पर कुछ चीज लिखती हूँ तो वो होता है editing after writing यानि कि लिखने के बाद उसमें changes करना ठीक है brevity in sentences यानि कि वाक्यों में संक्षिप तता ठीक है यानि कि briefly हम किसी चीज को अगर explain करते हैं जैसे अभी यहाँ पे इतने से sentences लिखे हैं मैं इसको detail में आप लोगों को बता रही हूँ तो यह होता है brevity in sentences ठीक है next आता है use of strong words ठीक है strong words का मतलब होता है कि जो predefined exact meaning होता है किस अगर हम उसको use करते हैं तो वह efficiency मानी जाती है written communication में next आता है हमारे पास effective use of words यानि कि जो मैं कुछ बोलना जाती हूं उस word को मैं कैसे present कर रही हूं आप लोगों के सामने effectively कैसे present कर रही हूं वह चीज भी important है या नहीं है ठीक है so इसमें अगर हम लोग देखें so सबसे important है option number C that is editing after writing next है brevity in sentences and last है F यानि की effective use of words ठीक है so right answer होगा B, D and F ठीक है that is option number 3 sorry C, D and F that is option number 3 is the right answer next question है synchronous communication takes place through which of the following technology ठीक है so synchronous जो है यह क्या होता है इन चीजों को हम लोग detail में discuss कर चुके हैं फिर भी मैं आप लोगों का भी बताऊंगी ठीक है synchronous यहाँ पर बोला गया है takes place through which of the following technology पहला है video chatting जो हम लोग video calls करते हैं virtual classrooms अभासी कक्षाएं जैसे एक होती है regular classes जो हम लोग offline classes बोलते थे जिसको कि school में जाना college में जाना वहाँ पर classes लगती थी virtual classes होती है जो lockdown and corona के टाइम पर हम लोगों ने classes अटेंड की है ठीक है अभी जो हमारी class है यह वाली जो आप अभी अटेंड कर रहे हो यह भी एक virtual class है ठीक है next है audio conferencing जैसे कि हम लोग mobile phone में multiple people लोग conferencing के थूँ बात करते हैं लेकिन वो सर्फ audio होता है video नहीं होता है ठीक है wikis जैसे कि wikipedia यह फिर जो searching चीज़ें होती है next आता है electronic mail जिसको की हम लोग simply email बोलते हैं ठीक है synchronous type क्या होता है सबसे पहले आप लोगों को यह पता होना जाए तो synchronous communication में sender और receiver ठीक है यहां पर दो person है हमारे पास एक है sender और एक है receiver ठीक है यह दोनों communication में participate करते हैं at the same time ठीक है same time पर यह बात करते हैं यानि कि अगर यह person कुछ बोल रहा है तो receiver भी simultaneously उसका response देता रहेगा ठीक है इसमें कोई भी start and stop bits नहीं होती है ठीक है इसमें कोई भी fast transmission नहीं होती है जब जो भी topic होता है उस पे teacher and student communicate कर सकते हैं ठीक है अब जैसे अभी हम लोग teaching student communication अभी हमारा चल रहा है इसमें क्या हो रहा है सिर्फ मैं बोल पा रही हूँ आप लोग नहीं बोल पा रहे हो ठीक है लेकिन अगर offline class होती तो students and teacher यह दोनों साथ में बोल सकते थे ठीक है अपनी जो चीजें हैं उनको share कर सकते थे तो synchronous में आता है video chatting virtual classroom audio conferencing यह तीन चीज़ concept है तो इसमें sender और receiver जो है वो same clock system पे काम नहीं करते है एक साथ वो एक दूसरे को reply नहीं कर सकते है ठीक है this take more time for transmission यानि की पहले एक person person A जो है वो बोलेगा अपनी बात को complete करेगा उसके बाद ही person B जो है वो अपनी बात बोल पाएगा यह होता है asynchronous ठीक है यानि की synchronous यानि क different time and different places यहां पर मैंने आप लोगों को बताया कि video chat virtual classroom and audio conferencing that is A, B and C is the right answer next question है given below are two statements one is labeled as assertion and another is reason तो इस तरह की questions paper 1 में बहुत बार पूछे जाते है ठीक है तो assertion बोलता है कि verbal communication takes place in real time ठीक है जो मौखिक संचार होता है वो वास्तविक समय में होता है and उसका reason, reason से पहले मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ आपने लिखना है क्यों की यानि की because ठीक है तो आप लोग easily solve कर सकते हो यहाँ पर बोला गया है इसका reason because written communication is synchronous in character as it appear at different intervals ठीक है तो यह question directly यहाँ पर पूछा गया है अभी आप लोगों को मैंने बताया written communication क्या होता है मैंने आप लोगों को बताया synchronous communication क्या होता है and verbal communication हम लोग previous three lectures में discuss कर रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि assertion जो है वो बिलकुल correct है लेकिन reason जो है वो illogical है यह statement ही incorrect है ठीक है so right answer होगा option number three next question आता है हमारे पास identify the technical term used to describe body language from the following so किसी की body language के true अगर हमें किसी person को observe करना है या वो हमें क्या कहना चाहते है वो समझना है तो उस चीज़ के लिए technical term जो है communication में क्या use की जाती है options are proximics, chronymics, kinetics and haptics ठीक है so यह जितनी भी terms है यह बहुत important है इस पर एक separate video मैं लेकर आऊंगी ठीक है पहले तो बात करते हैं body language की body language क्या होता है अब जैसे माली जै मैं इशारों के थ्रू आप लोगों को कुछ चीज़े समझा रही हूँ ठीक है मैं बोल कुछ नहीं रही हूँ मैं इशारों से आपको बोलती हूँ जैसे written हम लिखने की कोई expression देता है थो हम pen की movement का expression बताते हैं तो यह सब चीज़े आती है body language की थ्रू ठीक है इसमें जैसे हमारे facial expressions आते हैं हमारी appearance आती है appearance के अंदर आता है जिसे color की choices क्या होती है हम किस तरह से खुद को dress up करते हैं हमारा hairstyle ठीक है facial expressions से आता है जैसे हमारे emotions अगर हमें define करने होते हैं ठीक है next आता है अगर हम लोग kinesis की बात करें kinesis की बात करें तो यह आते हैं हमारे body के gestures, posture इन सब चीज़ों से related ठीक है जैसे कि अगर हम legs cross करते हैं, अपनी arms cross करते हैं बिल्कुल अपनी baju फैला करके या legs फैला करके बैठ जाते हैं ठीक है तो यह सब चीज़ें जो होती है यह technical term use की जाती है body language के through ठीक है, जो यह जो है बहुत important है next बात करते है chronymics की, ठीक है chronymics जो है यह time से related चीज़ें होती है कहीं पे भी time की बात की जाए, that means we are talking about chronymics so it refers to the study of how time affects communication की communication time की वज़े से क्या चीज़े हो सकती so इसमें time में आता है biological time, personal time, physical time या फिर cultural time next आता है proxymics so proxymics चीज़ें होती है space से related ठीक है, so it refers to how people use and interpret space amount of space हमें चाहिए, जैसे कि social norms होते है social norms होते है, हमारी personality होती है कुछ लोग होते हैं, जो कि किसी से मिलना जुनला पसंद नहीं करते वो space चाहते है, ठीक है यह सब चीज़ें आती है, हमारी proxymics के अंदर किसी person की personality characteristics जो होती है उसकी familiarity के level जो होता है next बात करते हैं, haptics की haptics जो होता है, कहीं पर भी अगर आए तो touch से related चीज़ें होती है ठीक है, touch से related चीज़ें होती है जैसे कि अगर मैं किसी से बात करी हूँ मैं बार बार उनको touch करती हूँ कई लोग होते हैं, उनको बार बार बात करते हूँ या किसी को किसी के बैक में या शोल्डर में इस तरह से थोड़ा सा धका मारने की आदत होती है तो यह सब चीजे आती है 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 या हाप्टिक्स के अंदर ठीक है जैसे हैंड शेकिंग होता है शोल्डर पे किसी को हम पैट करते हैं, ठीक है, फ्रेंडशिप, इससे क्या होता है, हम लोग अपनी फ्रेंडशिप बताते हैं परसन को, ठीक है, लव बताते हैं, जैसे हम किसी का हाथ पकड़ के चलते हैं, या हाथ पकड़ कर बात करते हैं, किसी के फेस को, किसी के बालों को हम टच करते हैं, यह सब चीज़े हैं, हाप्टिक्स के अंदर आती हैं, ठीक है, हाप्टिक्स के अलावा एक और अप्शन होता है, Oculics, ठीक है, Oculics का मतलब होता है, Eye Contact, यह टर्म्स बहुत जादा important है, ठीक है, Eye Contact, it serves communicative function, ranging from regulating interaction to monitor, ठीक है, अब जिसे किसी से Eye Contact करके बात करते हैं, तो बोला जाता है, कि उनका bond बहुत strong है, या फिर यह बोला जाता है, कि अगर मैं बिल्कुल सच बोर रही हूं, मेरे दिमाग में, मेरे मन में बिल्कुल भी खोट नहीं है, तो मैं क्या करूंगी, मैं Eye Contact करके कि किसी person से बात करूंगी, ठीक है, तो इसके तुरू हमें किसी person का emotion, ठीक है, उनकी hostility, उनका interest, उनके प्रती, हमारी attraction, ये सब चीज़े पता लगती हैं, ठीक है, तो ये है, Oculisics, एक बार मैं spelling इसकी clearly लिख देती हूं, ये है, ठीक है, next है, हमारे पास last point, that is Olphactics, ठीक है, इसका मतलब होता है, smell से related चीज़े, ठीक है, अब जैसे हम order, order मतलब O-D-O-U-R, किसी की खुश्पू से हम किसी को पहचान लेते हैं, ठीक है, जैसे किसी के perfume की खुश्पू हो सकती है, या natural body की smell होती है, ये सब चीज़ें आती है, Olphatics के अंदर, ठीक है, so ये सब चीज़े which of the following is considered as an effective form of verbal communication, ठीक है, so verbal communication में effective form क्या है, storytelling, किसी को हम अगर story सनाते हैं, कथा वाचन करते हैं, ठीक है, slang and hearing, next है use of high pitch of voice, यानि ये बहुत loudly अगर मैं किसी से बात करूँ, and last है monologues, ठीक है, so voice जो होती है, voice हमारी एक delivery का तरीका होता है, ये एक major role play करता है, अगर मैं अभी आप लोगों को बहुत lightly पढ़ाऊं, तो आप लोग interest से नहीं पढ़ोगे, आप लोग attention, मैं आप लोगों की attention gain नहीं कर पाऊंगी, ठीक है, तो volume जो है, हमारा voice का tone जो है, ये बहुत matter करता है, ठीक है, इसके अलावा, मेरा बोलनी की speed, जो है, मेरी pronunciation है, ये एक चीज़ को मैं real life से relate करके बता रही हूँ, तो ये क्या है, ये storytelling है, यानि कि मैं stories बना बना कर आप लोगों को सभी चीज़े समझाने की कोशिश करती हूं, ठीक है, तो इस according हमारा right answer होगा, option number one, next question है, again, match the following से related, types of communication and उसके characteristics, तो verbal, horizontal, circular and transactional, ठीक है, तो verbal communication क्या बोलती है verbal and non-verbal, ये सब चीज़े हम लोग detail में discuss कर चुके हैं, right, so next बात करते हैं, horizontal communication की, so अगर दो person हैं, जो की same position पे काम करते हैं, जैसे कि मान लीजे, दो students हैं, A and B, ये दोनों same class में पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये होगा horizontal communication, circular communication होता है, जिसमें की एक group leader होता है, जिसको की sender बोल चाहिता जाता है, ठीक है, ये communicate करते हैं, group के members के साथ, ठीक है, एक group का leader है, and group में हमारे पास multiple members हैं, ठीक है, तो ये सब ही group के members के साथ communicate करते हैं, ठीक है, जो की उनको सब कुछ present करते हैं, जो की them, this pattern of communication, sender जो है, वो messages को travel करता है, and जितने में भी members है group में, उन सभी को same time प होते हैं इसमें हमेशा feedback का एक major role होता है ठीक है next आता है हमारे पास transactional so जिसमें भी sender and receiver के बीच में message exchange होता है ठीक है and where each takes turn to send or receive the message तो दोनों को simultaneously message send करने की जो है opportunity मिलती है so transactional की अगर बात करें तो इसमें हमारे पास इसको बोला चाता सकता है interpersonal communication यानि कि एक person दूसरे person से बात करता है ठीक है तो यहां पर मैंने आप लोगों को बता दिया so अगर हम लोग देखें so option number a vertical ठीक है vertical होता है top से down level यानि कि senior student किसी junior student से बात करता है ठीक है so vertical को हम match करेंगे top down से next है horizontal horizontal को देखेंगे हम लोग humor oriented ठीक है next आता है circular यानि कि इसमें मैंने बताया feedback जहां पे भी होगा वो circular होगा and transactional होता है interpersonal यानि कि one to one communication so according हमारा right answer है option number three next question है which of the following groups has the components of paralanguage communication ठीक है so paralanguage communication क्या होता है यह बहुत साथा important है so इसका sequence हम लोगों को यहां पर बताना है ठीक है तो सबसे पहले बात करते हैं कि options क्या दिये गई है voice emphasis and impression second है social space voice and impression voice social space and expressions and last option है emphasis social space and voice ठीक है so para languages क्या होती है अब जैसे हम लोगों ने verbal and non-verbal communication पढ़ ली ठीक है so non-verbal communication में basically हमारे पास eight types होते है non-verbal में eight types होते हैं में से की पहला आता है social space ठीक है दूसरा आता है time से related तीसरा आता है हमारे पास physical characteristics से related ठीक है next आता है body movement जो की अभी हम लोगों ने discuss किया previous section में previous question में ठीक है body movement के बाद आता है next touch ठीक है उसके बाद आता है para language next आता है इसमें artifacts and next आता है and warmant ठीक है तो यह है eight types जो की important है so exam में this question में para language के बारे में पूछा गया है ठीक है so it is the understanding the meaning by study of voice of a person ठीक है so जहां पर भी किसी person की voice के through हम पहचान सके कई बार होता है person के आवाज से पहचान जाते हैं कि वो कौन बोल रहे हैं ठीक है इसके अलावा हम यह पहचान जाते हैं उनकी tone से पहचान जाते हैं कि यह किस way में किस mood से हमें कोई particular बात बोल रहे हैं ठीक है तो इसमें आती है किसी person की pitch, rhythm, volume, speed of delivery of words and use of glitches so glitches होते हैं कि कैसे वो रुक रुक के बात करते हैं या क्या वो हमें taunting कर रहे हैं यह सब चीज हैं ठीक है पारा-language में वो आते हैं voice की quality, word पे stress यानि यह major words पे किस तरह से stress करते हैं important points को कैसे define करते हैं अपनी tone अपने expressions के through next आता है intonation और voice modulation so intonation and modulation किसी voice की होता है कि कैसे हम stress को shift करते हैं अपने message के through high tone, lower tone उसके through हम कैसे चीज को represent करते हैं pause, pause का मतलब है कि अगर जैसे मैं बोल रही हूँ, बोलते बोलते अगर मैं एक second के लिए चुप हो जाओं तो आपको लगेगा कि शायद मैं आपको यह topic नहीं समझ आ रहा है, मैं नहीं explain कर पा रही है, मैं इसलिए चुप हो गई तो यह जो pause होते है न बीच पीच में यह बहुत important होते है, ठीक है, तो जब भी हम किसी से बात करते हैं, तो temporary small pause लेना एक natural चीज है, लेकिन अगर हमारी pause थोड़े से लंबे हो जाते हैं, तो उसके different meanings जो है listener निकाल सकते हैं, pitch का मतलब होता है, यह measure होता है कि अगर low pitch है, तो मतलब मैं interested हूँ, नहीं हूँ, higher pitch है कि मैं गुस्से में अपनी pitch high कर सकती हूँ, ठीक है, तो यह हमारी excitement भी बताते हैं, नेक्स्ट आता है mixed signal, तो यह सब चीजें para language के अंदर आती हैं, ठीक है, पहले था verbal and non-verbal, non-verbal में आ यह सब चीजें आती हैं para language के अंदर, ठीक है, नेक्स्ट आता है volume variation, so volume कभी होता है कि कभी हम जैसे classroom में पढ़ा रहे हैं, तो कभी हमारा volume हम कम करते हैं, कभी volume high करते हैं, ठीक है, वो depend करता है class के environment पे, और यह जितनी भी चीजें है, यह paper 1 यूजस inet में इसलिए आड की ग इसलिए सिखाने के लिए यह topic add किये गए हैं, ठीक है, इसके लावा next आता है overall impression, तो हमारा attitude कैसा है, हमारा dressing style कैसा है, हम कैसे students को अपने physical appearance, अपने nature, अपने बोलने के तरीके से attract कर सकते हैं, यह सब चीजें भी बहुत important होती है, ठीक है, so यहाँ पे अगर हम लोग बात करे question number 8 में हमारा right answer है, option number 1, तो हमारी voice भी important है, emphasis भी important है, and हमारा impression भी important है, ठीक है, so impression and expression यह दोनों चीजें आपको पता होगी, यहाँ पे एक नई term हमने देखी है, social space, तो social space एक physical या फिर virtual space होता है, जैसे कि social center होते है, online social media होता है, ठीक है, जिसमें की बहुत सारे लोग एक साथ होते हैं, एक दूसरे से interact करते हैं, लेकिन वो क्या होते हैं, वो एक दूसरे के साथ नहीं बैठी होते हैं, वो different area में होते हैं, लेकिन वो फिर भी communicate कर सकते हैं, personal communication, formal communication, horizontal and informal communication. यहुत न्यादा इंपोर्मल इंपोर्म हैं यहां पर हमारा right answer है option number 3 that is horizontal communication यह मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ . ठीक है? एक्वाल लेवल के लोग अगर आपस में बात करते हैं अगर मैं आप लोगों को बता हूँ सबसे पहले internal या external communication क्या होता है ये भी important है ठीक है so internal communication का मतलब होता है basically जो हम information का flow एक बताते हैं ठीक है organization में या फिर school, college में बहुत सारे लोग है उनमें अगर हम लोग जो है information share करते है vertically उस चीज़ को बोला जाता है क्या बोला जाता है internal communication so vertical and horizontal दोनों ही internal के अंदर आते हैं ठीक है next question is in the analog communication content is considered as so analog communication क्या होता है ये सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए ठीक है exam में बहुत बार पूछा जाता है so analog communication जो है एक physical quantity होती है जो कि time के through vary करती है time to time ये difference बताती है ठीक है ये एक smooth and continuous fashion होता है and इसमें क्या होता है content सिरफ एक linear content linear and static format में जो है वो deliver किया जाता है ठीक है इसके एक example होता है जैसे कि laser beans होते हैं microwave होते हैं and analog communication एक process होती है जिसके through हम लोग message को send कर सकते हैं receive कर सकते हैं and process कर सकते हैं and ये जो भी information होती है जिसके through हम ये चीज़े करते हैं वो कुछ भी हो सकता है किसी image के through हम communicate कर सकते हैं voice के through कर सकते हैं video के through कर सकते हैं ठीक है तो ये सब बाते हैं analog communication के अंदर तो इसमें हमारा right answer है option number two that is static तो मैंने बताया static and linear ये दोनों important points है तो ये थे हमारे 10 questions तो अब ही है exercise question जिसका answer आप लोगों को comment section पर मुझे बताना है और इसके अलावा जो मैंने आप लोगों को बताया evaluation test वो आप लोगों को मिलेगा Wednesday evening हमारे आप global online से ठीक है आपका link मैं description box में add कर दूँगी so communication through gesture is related to ये मैंने अभी discuss किया कि gestures की जहां पर बात करते हैं यानि कि हमारे how how की जहां बात करते हैं तो वो किस से related होता है kinesics, proxymix, para language या फिन non-verbal behavior तो ये बहुत ही easy question है इसका answer previous 10 questions पर ही based होगा ठीक है so आज के लिए सरफ इतना ही I hope you like the session